नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने चैलेंग डॉक्टर दीरच फिजोतरपी क्लिनिक में और मैं हूँ आपका दोस्त डॉक्टर दीरच दोस्तों, बोन्स हेल्थ के बारे में एक बहुत महत्वपून जानगारी में देना चाहता हूँ और वो है कि आपने सुना ही होगा कैल्शियम, वाइटमिन डी और वेट बिरिंग एक्सिसाइज ये तीन महत्वपून चीजे हैं जिनसे आप बोन की हेल्थ की देख बाल करते ह एक बहुत important element है बोन हेल्थ के लिए, वो है magnesium ये इसका ख्याल हमें तब जादा रखना है क्योंकि इसकी deficiency जो होती है वो पहली बात symptomatic नहीं होती है, asymptomatic होती है ज्यादा तर इसलिए इसकी deficiency हमें तब ध्यान रखना है जब loss हो रहा है हमारे body से, जैसे कि stool से loss हो जा रहा है, हम ठीक से खा नहीं पा रहा है, hospitalized है हम, normal foods हमें नहीं मिल रहे हैं, तो magnesium का loss हो सकता है, और एक महत्वपून चीज, cancer की treatment में एक दवाई यूज होती है, यह सिस फ्लाटिम, और इस तरह की दवाई से जो होती होती है, जिनकी वज़े से magnesium का loss होता है, तो magnesium जो है हमारे किस तरह क्या से effect करता है, वो बता देता हो उपको, जो parathyroid gland होता है, उसका काम होता है कि calcium के level को वो maintain रखे blood में, लेकिन parathyroid hormone जो है, वो release होने के लिए magnesium की बहुत जरुत होती है, तो magnesium जैसे ही कम होगा, हमें parathyroid hormone जो है, हमारा parathyroid gland ठीक से काम नहीं करेगा, और calcium जो है, वो ठीक से maintain नहीं होगा, दूसरी दिक्कते हो सकती है, जैसे कि heart की problem हो सकती है, heart rhythm की problem हो सकती है, तो bone health के अलावा, ये heart को भी effect करता है, heart के rhythm को भी effect करता है, और उसके contraction को भी effect करता है, तो दोसकों बहुत जरूरी element है magnesium, अगर आपका कोई bone problem जो है, वो ठीक नहीं हो रही है, तो आप ए जरूर चेक करवा लिए कि कहीं magnesium की कमी तो नहीं है, magnesium problem तो नहीं है, तो दोस्तों, इस महतपूर जानकारी के साथ, आप से लेता हूँ, मैं आज विदा, आपको और भी जानकारी दूँगा, अगले वीडियो में, bone health से related, joint and muscle health से related, आप इसी तरह से मेरा चैनल देखते रहे इसको subscribe जरूर कीजिए, अगर आप ने कर लिया है, तो और उसे भी करवाईए, और like बटन जरूर दबाईए, आपको अच्छा लगे, तो और comment जरूर कीजिए, कि आपको कैसा लगा ये, जानकारी पार करके, और आपका दिन बहुत बहुत शुब हो, शुब रविवार, न Namaskar.